नमस्कार, मैं हूं कपिल और आप देख रहे हैं next nine news. हम बात कर रहे हैं madhya pradesh की, जहां पर shivraj singh chouhan के खिलाफ कांग्रेस ने मोर्चा खोल दिया है। दरअसल shivraj singh chouhan ने एक ऐसा आदेश दिया था जिसके बाद ये कहा जा रहा है कि आने वाले वक्त में उनकी फजीहतें बढ़ती हुई नजर आएंगी। क्या कुछ पूरा मामला है वो भी एक बार जान लेते हैं, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि madhya pradesh में इस साल चुनाव होने वाले हैं और kamal nath जो है वो अपनी तैयारियों को लगातार और ज्यादा पुख्ता करते हुए नजर आ रहे हैं। उन्होंने पहले बयान दिया था कि भगवान की दया से मेरे पास सब कुछ है और आने वाले वक्त में मैं madhya pradesh की सत्ता को बेहतर हाथों में सौंप कर जाना चाहता हूं। इसके मतलब ये निकाले गए कि शायद kamal nath आने वाले वक्त में मुख्यमंत्री पद की दावेदारी करते हुए नजर ना आए, लेकिन उनके बयान जो उन्होंने बयान दिया था उससे उन्होंने यू टर्न लिया और अब एक बार फिर से वो दावेदारी करते हुए नजर आ रहे हैं। कांग्रेस की तरफ से लगातार जो जुबानी जंग है, ट्विटर पर जंग है, ये लगातार madhya pradesh की सियासत में देखी जा रही है। फिलहाल आपको मामला बता देते हैं जिसमें सवाल जो है वो shivraj singh chouhan के खिलाफ उठाए जा रहे हैं। ग्रामीण विकास विभाग पर आरोप लग रहा है कि विभिन्न विभागों को प्रधानमंत्री मोदी और मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan को आभार पोस्ट कार्ड भेजने के लिए टारगेट दिया गया है। जिला पंचायत की ओर से जारी आदेशों की जानकारी सामने आई है, जिसमें कहा जा रहा है कि हरदा जिला पंचायत के पंद्रह फरवरी के आदेश में कहा गया है कि सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से सूबे के सभी गांव और नगरीय वार्डों में निकाली जा रही विकास यात्राओं का मीडियम माफ कीजिएगा मीडिया, सोशल मीडिया और राज्यव्यापी संगठनों के अन्य माध्यमों से पर्याप्त प्रचार प्रसार किया जाए और इसका निर्देश दिया गया है। कहा जा रहा है कि सीएम shivraj singh chouhan का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में जिले में संचालित सभी योजनाओं में हितग्राहियों को प्राप्त होने वाले लाभ के संबंध में आभार और धन्यवाद यानी कि पोस्टकार्ड के माध्यम से प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री तक पहुंचाना सुनिश्चित किया जाए, ये कहा गया है। यानी कि इसका साफ तौर पर यही मतलब है कि प्रधानमंत्री और जो मुख्यमंत्री हैं उनकी तरफ से एक पोस्ट कार्ड जारी किया जाए और जिसमें सभी लोगों का धन्यवाद कहा जाए। हालांकि इसको लेकर कहीं ना कहीं जो जिस तरीके का माध्यम यूज किया जा रहा है, जिस सरकारी एक जो विभाग है उसको जो आदेश दिए गए हैं वो ये काम करने के लिए कतई नहीं बनाए। तो कांग्रेस जिस तरीके के लगातार आरोप लगाती हुई यहाँ पर नजर आ रही है, साफ तौर पर माना जा सकता है कि इन गंभीरों में इन गंभीर आरोपों में घिरने के बाद आने वाले वक्त में सियासत न सिर्फ तेज होगी बल्कि कहीं ना कहीं कांग्रेस जो है इसका सियासी फायदा उठाती हुई नजर आएगी। हालांकि ये भी देखना होगा कि kamal nath आने वाले वक्त में मुख्यमंत्री बनते हुए नजर आएंगे और मोदी शाह को लेकर जिस तरीके से कई बार ऐसा होता है कि जो नाराजगी है वो shivraj singh chouhan की नजर आती है, लेकिन अब कहीं ना कहीं वो नाराजगी नजर नहीं आ रही है और दावेदारी जिस तरीके से लगातार मुख्यमंत्री पद की shivraj singh chouhan करते हुए नजर आ रहे हैं, ये भी देखने वाली बात होगी क्या ये नाराजगी मोदी शाह की शिवराज पर भारी पड़ सकती है। इसके उलट क्योंकि लगातार हम ये देख रहे हैं कि चुनाव आने वाले हैं और उससे पहले कोई भी कार्यक्रम होता है तो पीएम मोदी बार बार madhya pradesh में आते हैं और अपना ही चेहरा आगे रखते हैं। फिलहाल इन तमाम सवालों के साथ छोड़े जा रहे हैं, देखते रहिए next nine news. इस खास पेशकश में इतना ही। नमस्कार।